कि एक्सराइज फोरपेंट टूगास नाइन्थ स्टार्ट करने से पहले एक्सराइज 4.1 के अंदर मैंने एक सवाल करवाय था फर्स्ट एक्ससाइस 4.1 में करवा दिया था मैने कि जो first question में notebook की cost है वो x मानने के लिए उसने कह दिया सवाल के अंदर और मैंने उस वक्त pen की कीमत एक्स मान ली और notebook की कीमत y मान ली तो उस question के अंदर आप variables को change कर लेना बाकि सारा सवाल ठीक है जैसे notebook की जो उसका उसने कहा कि notebook कि कौश्ट जो है तो late close of notebook उसने special कह दिया notesa कोई जरूरी नहीं होता कि हम किसको X माने किसको WHY माने लेकिन जब उसने कहह दिया मैं ध्यान ने दिया उसमें कि उसने कह रक्षा है कि उसे long dud के तो और तो ठीक है फिर उसको एक्स माल लो आप और कॉस्ट ऑफ पैन जो है वह वाई रूपीज हो गई तो नोटबुक की किमत जो है वो पैन से दुग नहीं दे रखी है तो इसका मतलब एक्स जो है वो टू वाई के बराबर आ गया ठीक है उसके अंदर जो वाई है वो टू एक्स के एक्वल आ गया था तो कोई फरक नहीं बढ़ता उससे बसके वल वैरियेबल आपके मानने के उपड़ इपेंड कर रहा है कि वो क्या हुआ एक्सरसाइज फॉर पैंट टू देखिए 4.2 के अंदर आपसे ग्राफ बनवा रहा है सबसे पहले दो उसने पूछा है कि which one of the following option is true and y y is equal to 3x plus 5 दे रखा है y is equal to 3x plus 5 तो कहता है इसका unique solution होगा या two solutions होगे या infinite solutions होगे तो यह आपको चेक करने तो देखिए put x is equal to 1 तो y आपके पास कितना आ गया 3 into 1 plus 5 तो यानि यह 8 आ गया तो x जब 1 है तो y कितना 8 तो यह तो एक तो first solution यह आ गया अब put x is equal to 2 अगर मैं x की जगे 2 put कर दूँ तो y is equal to 3 into 2 plus 5 यानि 6 plus 5 11 आ जाएगा तो x जब 2 रखा तो y 11 आ गया तो first solution यह हो गया second solution यह हो गया अब जब second solution आ गया है तो उसने मुझसे option में कहा कि इसका unique solution होगा या only two solutions होगे या infinite solutions होगे तो जब मैंने दूसरा निकाल दिया तो सीधी सी बात है ना इसका एक solution वाड़ा तो वो बात ही कट गई कि केवल एक solution होगा क्योंकि 2 तो मैंने निकाल के दिखा दिये अब एक का दो तो minimum दो तो होई गए ठीक है ना तो इसका मतलब अब मैं अगर put x is equal to 3 कर दूँ तो y is equal to 3 into 3 plus 5 अब यह 14 आगे तो x अगर 3 रखता हूं तो y 14 आता है यह लोजित तीसरा solution भी आ गया इसका एक solution आया कोई बात नहीं दो solution आते हैं पहली बात कट गई क्योंकि पहली बात में उसने कहा कि unique solution होगा वह बात तो कट गई अब दूसरी बात में उसने कहा कि केवल दो solution होगे जैसे ही मैंने यह निकाला तो वह दूसरी बात भी कट गई अब तीसरा option क्या infinite तो फिर क्या ब क्लियर इसके बाद इसके second question में वो कहता है कि अभी आपने ये पता लगाया हमने इस बाद से पता क्या लगाया ये आप बताईए कि क्या पता लगाया इसमें ये पता लगाया है हमने कि कोई भी एक linear equation हो अगर one variable में 2 variable में 2 variable में अगर कोई भी एक linear equation है तो उसके infinite solution होते है कोई भी linear equation in 2 variable है तो उसके infinite solution होंगे तो अब वो second question में क्या कहता है कहता है भाई अगर infinite solution अगर इसके है तो इसका जो first part है 2x plus y is equal to 7 कहता है इसके 4 solution तो निकाल दो अभी अभी आपने कहा कि इसके infinite solution होंगे तो 4 निकाल दो तो अपनी मर्जी के 4 इसमें कोई भी निकाल दो जैसे put x is equal to 1 तो 2 into 1 plus y is equal to 7 इसको ऐसे लिख लो y is equal to 7 minus 2x तो इसको मैं direct लिख सकता हूँ 7 minus 2 into 1 तो यह कितना आ गया 5 तो x 1 and y 5 एक solution तो यह हो गया फिर put x is equal to 2 तो y is equal to 7 minus 2 into 2 यानि 7 minus 4 कितना आ गया 3 तो x जब 2 पुट किया तो y कितना आ आ या 3 और put x is equal to 3 तो y is equal to 7 minus 2x यानि 2 into 3 यानि क्या आ गया 7 minus 6 is equal to 1 put x is equal to 4 अपने मर्जी से कुछ भी पुट कर सकते है इसके अंदर आप जैसे minus 1 भी पुट कर सकते हो 0 भी पुट कर सकते हो आपकी मर्जी है ठीक है न तो y is equal to 7 minus 2 into 4 तो 7 minus 8 y हमारा कितना आ गया minus 1 तो x जब 4 पुट किया तो y minus 1 आया ठीक है तो एक ये एक ये और x 3 y 1 ये आ गया और x 4 y minus 1 ये हमारा पर सोलुशन आ गये ठीक है अब सेकेंड का सेकेंड पार्ट देखिए सेकेंड में कहता है पाई x plus y is equal to 9 इसका मतलब y कितना आ गया मेरा 9 minus पाई x तो इसका मतलब पुट x is equal to 1 तो y कितना आ गया 9 minus पाई तो x जब 1 पुट किया तो y कितना आ गया 9 minus पाई फिर y is equal to 9 minus 2 पाई हो जाएगा अगर मैं पुट करता हूँ x बराबर 2 तो x जब 2 है तो y कितना आ गया 9 minus 2 पाई और इसी तरह y 9 minus 3 पाई हो जाएगा जब हम x की जगे 3 पुट करेंगे तो x 3 y 9 minus 3 पाई और 9 minus 4 पाई हो जाएगा ये अगर पुट करता हूँ x is equal to 4 तो x तो 4 और y 9 minus 4 पाई तो ये इसके 4 solution निकालने के लिए उसने कहता 4 निकल गया है मारे second का third part देखे x is equal to 4 y अब इसमें करो put y is equal to 1 कर लो तो x क्या आ जाएगा 4 into 1 कितना आ गया 4 तो x तो 4 y 1 put y is equal to 2 तो x is equal to 4 into 2 यानी 8 तो x 8 y 2 फिर put y is equal to 3 तो x is equal to 4 into 3 12 तो x 12 तो y 3 फिर put y is equal to 4 तो x is equal to 4 into 4 16 यानी ये 16 x तो 16 और y कितना 4 1, 2, 3, 4 4 solution इसके आगे clear second question आपका complete होगे इसके तीन ही part थे okay question number 3 देखिए x minus 2y is equal to 4 कहता है इन में से कौन से इसके solution है और कौन से नहीं है जैसे first के अंदर दे रखा है उसने 0, 2 तो ये इसका solution है या नहीं हमें ये पता लगाने तो x की जगे 0 put केजिए और y की जगे to put केजिए और यहां ये आ गया तो 0 minus 4 is equal to 4 इसका मतलब minus 4 is equal to 4 minus 4 कभी भी 4 के एकपल नहीं हो सकता इसलिए 0, 2 is not the solution of x minus 2y is equal to 4 clear? अब second part में उसने क्या का? second में उसने का 2 0 इसको check करो तो x की जगे तो 2 रखो तो 2 minus और y की जगे 0 2 into 0 is equal to 4 तो ये क्या आगया? 2 minus 0 is equal to 4 इसका मतलब 2 is equal to 4 ये भी जो है solution इसका नहीं आया क्योंकि ये दोनों चीज़ equal नहीं है अगर ये दोनों चीज़ equal आ जाती तो यहां solution हो जाता है यहां भी नहीं हुआ ये ठीक है? second, third देखिए थर्ड के अंदर कहता है 4, 0 तो x की जगे तो 4 पुट करो 4 minus 2 into 0 is equal to 4 तो 4 minus 0 is equal to 4 आया इसका मतलब 4 is equal to 4 हो गया तो ये तो equal आ गया तो ये true हो गया इसका मतलब ये इसका solution है ये 4, 0 जो है इसका solution है यहां 2, 0 इसका solution नहीं था यहां 0, 2 इसका solution नहीं था यहां 4, 0 इसका solution है ठीक है? अब इसका fourth part देखिए under root 2 4 under root 2 तो x के जगे तो under root 2 पुट कीजिए minus 2 into 4 under root 2 is equal to 4 तो under root 2 minus 8 under root 2 ये कितना आया? minus 7 under root 2 क्या ये बात सच है? नहीं है तो ये फिर solution नहीं हुआ clear? तीसरे का पांचवा part देखिए 1, 1 दे रखा है ठीक है? तो 1, 1 के अंदर अब इसके अंदर 1 पुट कीजिए 1 और minus 2 into minus 2 into 1 is equal to 4 1 minus 2 is equal to 4 1 minus 2 कितना? minus 1 is equal to 4 क्या ये बात सच है? नहीं है इसलिए ये इसका solution नहीं है clear? अब इसका fourth question देखिए fourth question में कहता है find the value of k if x is equal to 2 and y is equal to 1 then the solution of 2x plus 3y is equal to k 2x plus 3y is equal to k का solution है कौन? x is equal to 2 y is equal to 1 x, 2, y, 1 इसका solution है तो अगर मैं x के जगे जब ये इसका solution है तो ये इसको satisfy करेगा देखिए ये इसको satisfy नहीं कर रहा था solution नहीं था यहां भी यह satisfy नहीं किया solution नहीं है, अगर यह यह इसका solution उसने already दे रखा है तो इसका मतलब यह इसको satisfy करेगा इसका मतलब 2 into 2 plus 3 into 1 is equal to k तो यहनि 4 plus 3 is equal to k, इसका मतलब k is equal to 7, यह answer आगए clear?